ओम सिरी गने साय नमा दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 22 जन्वरी रविवार के रासी फलक के बारे में कि यह दिन तोलाराशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाईदा होगा हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों को से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके जड़ी दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा तुला राशी वालों के लिए रविवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज आप पिछली कुछ कमियों से सीख लेकर अपनी दिन चरिया में और बहतर सुधार लाने की कोशिस करेंगे जिसमें आप सफल भी होंगे और इस तरह की कोशिस से लोगों के साथ सम्बंदों में आश्चर्य जनक सुधार आ जाएगा दोस्तो आज प्रतिष्ट लोगों से भी मुलाकात लाबदायक और सम्मान जनक रहेगी तथा उनके साथ समय व्यातित करना और सामाजिक गतिविदियों में भाग लेना आपके व्यक्तित में और अधिक निखार लाएगा आज रुके हुए काम बन सकते हैं उन पर अपना ध्यान अधिक केंदरित रखें आज घर में कोई मांगलिक कारेशंपन होने की भी संभावना है जिससे परिवार में प्रसंदता का माहौल रहेगा साथ ही आज का समय आपके लिए कुछ नई उपलब्दियों का निर्माण कर रहा है जो की भविश्य में आपके लिए बहुत ही अधिक फायदेबंद साबित होंगी दोस्तो अपनी योजनाओं को सुरू करने से पहले एक बार पुने उस पर सोच विचार अवश्य करें आज आपको कोई महतपउन कारे की सूच न मिलेगी उसे नजर अंदाज बिलकुल ना करें दोस्तो आज आपके साथ कुछ ऐसा घटित होने वाला है जिस से आपको लगेगा कि किसी का आसिरवाद आपके उपर है अपनी पृतिभाओं को पहचाने और पूरी उर्जा के साथ अपनी दिंचरिया वेकारे प्रणाली पर ध्यान केंद्रित रखें दोस्तो रिष्टेदारों का घर में आज आगमन होगा आपसी मेल मिलाप घर में खुसियां और सुकून लेकर आएगा साथ ही किसी परिवारिक व्यक्ति की किसी भैतरीन उपलब्दी पर घर में आज जसन का माहूल भी होगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आज वरिष्ट तथा अनुबवी लोगों से सला लेने में आप परेज ना करें उनका मार्ग दर्शन वे सैयोग आपके मनोवल को और अधिक बढ़ाएगा व्यर्थ की बाहरी गतिविद्यो में समय नश्ट आप ना करें नकारात्मक प्रवर्ती के लोगों से दूरी बना कर रखें वे आपको आपके लक्षे से भटगा सकते हैं और किसी प्रकार का आर्थिक लुकसान और मान हनी की भी आज संभाव ना हैं वे ध्यार्ती अपनी पड़ाही के प्रती और अधिक ध्यान केंद्रित रखें आज खर्चों की बहुत अधिकता रहेगी इससे आर्थिक इस्तिती डगमगा सकती है इसलिए बजट बनाकर चलना जरूरी है कभी-कभी आपका एहम और क्रोध पूर्ण श्वयभाव परिस्तितियों को दूसित कर हो सकता है इस बात का आप ध्यान अवश्य रखें दोस्तों साथ साथ अपने सुब चंतकों पर किसी भी प्रकार का विचार विमर्ज करने से उचित हल प्राप्त हो सकता है घर के बड़े बुजरगों की देखवाल में भी समय व्यतित करना आवशक है भूमी संबंदित कार को लेकर कागजातों में कोई दिक्कत आज आ सकती है परन्तु जरासी भी समझदारी और समझ बूज से काम बहुती आसानी से बन जाएंगे आज रूपे पैसे का लेंदेन ना ही करें तो अच्छा है दोस्तों अपने बजट को ध्यान में रखकर आप खर्च करें कोई पैत दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसी रहने वाली हैं दोस्तों परिवार के साथ मनुरंजन संबंदित कारों में समय आज व्यतित होगा प्रेम संबंदों में भी नजदी की आएंगी आपकी व्यस्तता के कारण जीवन साती का परिवार के लिए पति-पतनी के संबंद खुशनुमा रहेंगे। पति-पतनी के संबंद खुशनुमा रहेंगे। सरकारी सेवारत व्यक्तियों के ऊपर अतिरिक्त कार्य भर रहेगा। आप अपनी योग गिता व्यकाबलियत द्वारा अपने प्रतिष्ठान में कुछ बदलाव लाने की कोशिश करेंगे। और उसमें आप सफल भी रहेंगे। करमचारियों के प्रति आपकी उदारता वे उत्तम वहवार उनकी कार्य छमता को और भी अधिक बढ़ाएगा। दोस्तो साथिसाथ कार्य छित्र में आप सभी गतिविदियों को सुचारों रूप से नियंतरित करेंगे। अपनी कार्य प्रणाली दूसरों के सामने जाहिर ना करें। कोई इसका नाजायज फायदा उठा सकता है। नोकरी पेशा व्यक्तियों की उनके उचित काम के लिए तारीफ और साख बनेगी जिससे उनका मन काफी प्रसन रहेगा। दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है। दोस्तो आज आपका स्वास्त बहुती अच्छा रहेगा। परंतु जादा काम के दवाब की बज़े से पैरों में दर्द और ठकान महसूस हो सकती है। इसलिए आप सैयमित दिंचरिया रखे। इसके लिए दोस्तो आप अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए रोजन योग करें, वयाम करें, स्वस्त रहें। दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपाय क्या हैं। दोस्तो आज आप इसनान आदिशे निरवत रहोने के बाद किशी गरीब, एह सहाय, रोगी या फिर किन नरो की सायता किसी भी रूप में अपनी श्रद्धा के अनुशार, अपनी शामर्त के अनुशार आवश्य करें। दोस्तो ऐसा करने शे भगवान शुर्यदेव का सीधा आशिरवाद आपको प्राप्त होगा। पॉस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें, धन्यवाद।